हाई फ्रेंड्स मैं हुआ रशाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और आज हम यह सिखेंगे कि कैसे किसी भी सेंडिस्क के पेंड्राइब में फ्री में जो है वो हम अपना एक इस्टोरेज जो है वो बना सकते हैं जिसमें आप अपने इंपर्टेंट फोटो वीडियो या इंपर्टेंट डॉक्यमेंट जो है उसे आप लॉक करके जो है वो रख सकते हैं तो सबसे पहले दोस्तों आपको सेंडिस्क का जो एक सॉफ्टवेर है वो आपको डाउलोड कर लेना होंगा जिसकी वेब साइड मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है सेंडिस्क सेक्वर एक्सेस वर्जन 3 विंडोस यह आपको फ्री में डाउलोड करना होगा यह सिर्फ 15MB का सॉफ्टवेर है और आप इसे किसी भी तरह के फोटो वीडियो या किसी भी तरह के डेटा को अपने पेंडराव में लॉक या सिक्यूर करके रख सकते हैं तो सबसे बहुत दोस्तों आपको इसे डाउनलोड करके अपने पेंडराव में कॉपी मार लेना होगा और यह दिखिए हमारा जो है सेंडिस से क्यूर वर्जन यह कॉपी हो चुका है अब इस पर डबल क्लिक करके से उपन कर लिजिए अगर आप इसे फ्री में डाउनलोड करना चाहते है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक भी जो है वो दे दी है तो आप इसे डिरेक्टली जो है इस लिंक से जो है वो डाउनलोड कर सकते है तो इसे डबल क्लिक करके आप सिंपली ओपन कर लिजिए जैसे ही ओपन होंगा दोस्तो आप चाहे तो इसके जो यह है सेंडी सिकर एकसेस की जो यह पीडिये फॉर्मेट दिये हुए इसमें आपको सब डीटेल मिल जाएंगी कि आप कैसे अपने इस पर पासवर्ड क्रियेट कर सकते हैं अपने पेंडराइव पर और अपने डेटा को सेकर कर सकते हैं तो यह दिखे हमारे सामने सेंडी सिकर एकसेस का जो विंडो है स्टॉलिंग की वो खुल चुकी है अब सिंपली आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है इसके पास आई एकसेप्ट दो लाइसन टरम्स आप चाहे तो इसे पड़ भी सकते हैं या डिरेक्ली आएकसेप्ट दो टरम्स पर क्लिक करके इसे नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए इसके बाद आप अपना पासवर्ट दाल सकते हैं आप जैसे मैं यहाँ पर 1,2,3 दाल रहा हूँ और इसके नीचे भी 1,2,3 इसी तरह आप हिंट भी दाल सकते हैं और आप चाहे तो यहाँ से इस्पेशल चैरेक्टर अगर आप यूज़ करना चाते हैं तो इस पर आप यूज़ स्पेशल चैरेक्टर पर क्लिक कर दीजिए अब पासवर्ट हिंट दालने के बाद दोस्त आपको यहाँ से मैं पासवर्ट हिंट दाल रहा हूँ लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पर एट लिस्ट फूर से एट चैरेक्टर अगर जो हो दालने होंगी जिसे मैं यहाँ पर दाल रहा हूँ और यहाँ से आप सब जो हो डीसेबल सब आप्शन जो हो डीसेबल कर दीजिए उसके बाद ओके पर क्लिक किजिए और नेक्ष्ट पर क्लिक किजिए और आप यहाँ से चाहिए तो इस डोंट नॉट शो अगें पर भी क्लिक कर सकते हैं लेकिन हम डायरेक्ली नेक्ट पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको यह दिखा रहा है 4 way to protect your files तो हम simply next पर क्लिक करेंगे तो यह देखिए दोस्तों आपके जो locker है आपको यहाँ पर दिखा रहा है जो आप USB flash drive में इस wallet का use कर सकते है तो सबसे पहले अगर आपको इसके देटा दालना है तो देखिए यहाँ पर आपको send is secure access का जो है यह दिख रहा हूँगा इस पर आप double click करके open इसे simply कर सकते है जिससे हमने से install मा रहा था यह वही application है लिक्नी install हो चुका है अब आप यहाँ पर अपना password दाल दीजे और login पर click किजे यहाँ से आप चाहे तो इसे पूरा पढ़ कर आप इसे जो ही use करना सीख सकते हैं लेकिन यहाँ पर simply आपको अगर कोई चीज़ में insert करनी है तो यहाँ पर जो आपको यह निशान दिख रहा है इस पर click किजिए अगर आप यह नहीं चाहते यह option थोड़ा hard है इसलिए आप directly कोई भी चीज़ यहाँ से जो हो copy करके directly जो हो इसमें paste कर सकते हैं तो यह दिखिए है मैंने जो एक photo हो यहाँ पर select किया था 710 के भी के photo है और यह दिखिए यहाँ पर यह safely seeker हो चुका है आप आप directly इसे close कर सकते हैं और directly इसे double click करके open कर सकते हैं आप चाहे तो इसका backup का जो है वो भी internet से जो है इसका backup भी ले सकते हैं तो यहाँ पर देखिए हम अपना password डालते हैं और login करते हैं तो देखिए दोस्तों हमने जो photo यहाँ पर डाला था वो यहाँ पर show हो रहा है अगर आपको इसे निकालना है यहाँ से तो simplest पर click करके यहाँ से इसे आप directly delete भी कर सकते हैं delete पर click करके yes पर click किजिए और आप देख सकते हैं यहाँ से यह हट चुका है thank you friends मेरे वीडियो देखने के लिए please subscribe किजिए मेरे चैनल को और लाइक किजिए मेरे वीडियो को